चलिए स्वागत है आपका Winners Academy प्रयागराज में। मैं vivek sir, मैं आज आपको फिजिक्स के प्रैक्टिकल में जो वाइवा पूछा जाता है उसकी बात करूँगा, और जो भी इस वीडियो को पूरा देखेगा मैं गारंटी देता हूँ कि उसके 30 में से 30 ज़रूर आएँगे, क्योंकि आज तक जो भी पूछा गया है फिजिक्स के प्रैक्टिकल यानी वाइवा में वो सेलेक्टेड क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो अगर आपको भी 30 में से 30 पाना है तो आपको ये वीडियो अंतिम तक देखना होगा। सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारा है कि अब आप इसका आंसर भी तुरंत बुक निकाल कर भी देख सकते हैं, नोट्स बनाया है तो नोट्स में भी देख सकते हैं, या आप इसको कैसे भी करके पढ़ लीजिए जिससे आपको चीज़ें याद रहें, पता रहें। तो सबसे पहला हमारा है कि आघूर्ण का मात्रक, चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक। सबसे पहला क्वेश्चन की बात मैं करता हूँ, और मैंने इम्पोर्टेंट करीब 10 क्वेश्चन रखे हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं आपके वाइवा में, फिजिक्स के प्रैक्टिकल में, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को यही नहीं पता होता है कि कैसे पूछा जाएगा या क्या पूछा जाएगा, इतना बड़ा सा चैप्टर होता है। तो मैं बता देता हूँ, जैसे चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक क्या है। दूसरा हमारा है एम्पियर का नियम। एम्पियर का नियम क्या होता है, इसके बारे में भी आप पढ़ लें जिससे आपको चीज़ें सही से समझ में आ जाएं, क्योंकि जो एग्जामिनर आएगा वो वाइवा लेते समय आपसे ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा। बहुत ज़्यादा टफेस्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, लेकिन जैसे आघूर्ण, चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक, एम्पियर का नियम, तो ये सब ऐसे सब ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं आपके एग्जामिनर के द्वारा। उसके बाद हमारा है फैराडे का प्रथम या द्वितीय नियम। फैराडे का प्रथम या द्वितीय नियम, यहाँ पर फैराडे का प्रथम या द्वितीय नियम उसकी बात मैं कर रहा हूँ। ये भी आप याद रखें क्योंकि यही सारी चीज़ें वाइवा में पूछी जाती हैं। आपसे सवाल लगाने के लिए नहीं कहा जाएगा, आपको बस नॉलेज आपका चेक किया जाएगा कि कितना नॉलेज आपको है और कितना आपने पढ़ा है। चौथा है इसमें किरचॉफ के नियम। किरचॉफ के नियम के बारे में भी आपको पढ़ना होगा जिससे आपको जानकारी रहे। तो पहला है चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक, दूसरा है एम्पियर का नियम, तीसरा है फैराडे का प्रथम एवं द्वितीय नियम, और चौथा है किरचॉफ का नियम। आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चंस के साथ। क्वेश्चन है कि गुरुत्वीय त्वरण, त्वरण का मान कितना होता है। गुरुत्वीय त्वरण का मान कितना होता है, अगर आपने पढ़ा है तो आप इसका कमेंट में भी जवाब दे सकते हैं।
उसके बाद है कि आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जिसका वाइवा होने जा रहा है आपको उस सब्जेक्ट के बारे में जानकारी है या नहीं, तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भौतिक विज्ञान किसे कहते हैं। आप में से बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगा कि भौतिक विज्ञान किसे कहते हैं, लेकिन अगर आप इसका जवाब चाहते हैं तो आप बिल्कुल इस चीज़ के बारे में अवेयर हो जाएं कि आपसे आपके फिजिक्स में कुछ भी पूछा जा सकता है। यहाँ पर मैंने इम्पोर्टेंट दस क्वेश्चन रखे हैं। उसके बाद है लॉरेंज बल के बारे में भी पूछा जा सकता है, लॉरेंज बल के बारे में कि ये कैसे काम करता है, क्या है। उसके बाद है दर्पण कितने प्रकार के होते हैं। दर्पण कितने प्रकार के होते हैं, वह पांच प्रकार के होते हैं। आपसे आपसे पूछा गया कि दर्पण कितने प्रकार के होते हैं, तो आप जवाब देंगे कि दर्पण सर पांच प्रकार के होते हैं। उसके बाद वो आपसे पूछेंगे कि कौन से किस तरह से हैं, तो वो आप जानकारी रखे रहेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। उसके बाद है कूलाम का नियम। कूलाम के नियम के बारे में भी बातें हैं। अगर आप इन सब चीज़ों को याद रखते हैं तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपको ये ज़रूर समझ में आएगा। उसके बाद लास्ट में कि वैद्युत क्षेत्र के बारे में बताएं, वैद्युत क्षेत्र के बारे में बताना है। तो ये सब क्वेश्चन ऐसे हैं जिन्हें आपको याद रखना है, जानकारी लेना है। तो आज के लिए मैं इतने पे ही इस क्लास को ख़त्म करता हूँ। आशा है कि आपको समझ में आया होगा। अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दें जिससे उन्हें पता चल सके कि पढ़ना क्या है, वाइवा में देना क्या है, बताना क्या है। ठीक है, thank.